दोस्तों देखिए, इसमें बहुत अच्छी जानकारी है आप लोगों के लिए। DIVYANGJAN सशक्तिकरण विभाग को मिले 1225 करोड़ रुपए का जो है वो यहाँ पे प्रावधान रखा गया है। वित्त वर्ष में 2024-25 के आम बजट में दिव्यांग लोगों के लिए सशक्तिकरण विभाग को कुल 1225.27 करोड़ रुपए का यहाँ पे आवंटित किया गया है, जो पिछले वर्ष से 0.02% अधिक है। इसमें दिव्यांगजनों को सहायक उपकरण खरीदने के लिए 315 करोड़ रुपए आवंटित यहाँ पे किए गए थे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बता दें आपको जो दीनदयाल यानी दीनदयाल दिव्यांग पुनर्वास योजना के लिए एक सौ पैंसठ करोड़ रुपए यहाँ पे मिले हैं। उसके बाद साथ ही दिव्यांग अधिनियम के कार्यान्वयन के लिए 135 करोड़ रुपए यहाँ पे आवंटित किए गए हैं। तो जितने भी ऐसे दिव्यांग व्यक्ति हैं जो अभी तक लाभ नहीं ले पाए, अब उनको लाभ लेने के लिए आसानी होगी। आपको पता है कि हर जगह ब्लॉकों के अंदर, तहसीलों के अंदर, ज़िले के अंदर, ग्राम पंचायतों के अंदर, आपका जो गांव है उसके अंदर कैंप लगाए जा रहे हैं। दिव्यांगों को यहाँ पे जागरूक किया जा रहा है, पेंशन से लेकर आपको यहाँ पे बताया जा रहा है, आपको रिक्शा या आपको बैटरी वाली ट्राईसाइकिल, व्हील चेयर, बैसाखी, आपको कान मशीन, आपको छड़ी, काफ़ी सारे बेनिफिट हैं आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। साथ ही आप लोग इसके लिए अपने जो ब्लॉकों में या गांव में या तहसील में या आपके ज़िला स्तर पर जो कैंप लगाए जा रहे हैं, वहाँ पे जाके आप लोगों को अपने जो कागज़ डॉक्यूमेंट्स हैं उसको लेके वहाँ पे जाना होगा। आप अपने डॉक्यूमेंट्स को जमा करेंगे, उसके बाद वहाँ से जो आपका विकास भवन होगा, दिव्यांग सशक्तिकरण विभाग भी कह सकते हैं, उसके के माध्यम से आपके पास कॉल की जाएगी और आपको बता दिया जाएगा कि आप इसके लिए आपने जो आवेदन किया था आप उसका लाभ उठा सकते हैं। तो ये काफ़ी सारे बेनिफिट हैं आपको मिलने वाले हैं, आप लोग ज़रूर इसका लाभ उठाइएगा। साथ ही वीडियो को शेयर करना ना भूलें अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो, और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों जय हिंद, जय भारत दोस्तों।